लास्ट क्लास में हमने देखा था IMM brush जो कि ZBrush में बने बनाए पड़े हैं, उनका यूज़ कैसे करना है, उनका यूज़ करके हमने ये मॉडल इस तरह से बनाया हुआ था। इसकी नोज़ लगाई थी जो कि IMM brush में पड़ा हुआ था बॉडी पार्ट्स के ब्रश की कैटेगरी में। तो ब्रश कहाँ से हम लोग लेके आते हैं, ये ब्रश क्लिक करेंगे, आई बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर देखिए जितने भी IMM की कैटेगरी के ब्रश हैं वो सारे मिलेंगे। तो ये बॉडी पार्ट्स में हमने यहाँ से नोज़ ली थी और बाकी के ऑप्शन हमने जो उठाए थे ये सारे के सारे ये IMM के और भी दूसरे ऑप्शन थे, जैसे कि यहाँ पर ये देखिए। आज हम सीखेंगे इस तरह का अगर IMM brush बनाना है तो कैसे बनाएंगे हम अपना। बेसिकली IMM brush का मतलब होता है जिस ब्रश में बहुत सारे शेप्स अलग-अलग हों उसकी सब कैटेगरी के फॉर्म में। तो अगर हमें बनाना या फिर एग्जिस्टिंग ब्रश में हमने अपना कोई ब्रश जोड़ना है तो वो कैसे जोड़ेंगे, वो दोनों ही हम चीज़ें देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ से कोई एक मॉडल ले लेते हैं, अपेंड करते हैं। आपको जो भी मॉडल अपेंड करना है, लेट्स की हम यहाँ से एक स्फीयर लेते हैं और इस स्फीयर के साथ में हमको जो भी करना है वो कर सकते हैं, जैसा भी शेप बनाना है बना सकते हैं। लेट्स की थोड़ा सा हम नीचे आ करके इसका शेप छोटा सा करते हैं इतना, और थोड़ा सा इसको इधर से स्क्वीज़ करते हैं और move brush यहाँ से हमें लेना है। और अभी move brush, ये ब्रश बताएंगे सारे आपको। तो ये थोड़ा सा शेप हम आगे वाला इधर करते हैं, ये कुछ ऐसे, यहाँ से शेप कुछ ऐसे करना है और ये शेप कुछ ऐसे कर सकते हैं, थोड़ा सा स्मूथ कर सकते हैं। तो लेट्स कि हमने कोई एक ये शेप बना दिया यहाँ पर। हम चाहते हैं कि ये शेप हमारा एक IMM brush में ऐड हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले आप स्कल्प्ट करके जो भी शेप आपको बनाना है, जैसा भी शेप बनाना है वो आप यहाँ से बना लेंगे। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारे और भी ऑब्जेक्ट हमें दिखाई दे रहे हैं, तो उनको सबसे पहले हमें हाइड कर लेना है। लेट्स की हम इसको और इसको हाइड कर लेते हैं, एफ प्रेस करते हैं। अब इस ब्रश को हमें बनाना है तो हम बी फॉर ब्रश को क्लिक करेंगे। यहाँ नीचे देखिए ब्रश में एक ऑप्शन आता है क्रिएट इंसर्ट मेश का, या तो हम यहाँ से कर सकते हैं या फिर ऊपर देखिए ब्रश की मेनू आ रही है, इसको क्लिक करेंगे। यहीं पर क्रिएट के अंदर सेम ऑप्शन आ रहा है क्रिएट इंसर्ट मेश, दोनों एक ही चीज़ है, आप यहाँ से भी कर सकते हैं और वहाँ से भी। तो यहाँ से जैसे इंसर्ट मेश किया, ये ऑप्शन आपसे पूछता है कि जो ब्रश एग्जिस्टिंग ब्रश है आप उसमें ऐड करना चाहते हैं तो अपेंड कर दीजिए, तो उसमें ऐड हो जाएगा। नहीं तो आपको अपना नया ब्रश बनाना है तो आप न्यू पे क्लिक कर सकते हैं। तो हमें नया ब्रश बनाना है तो हम न्यू पे क्लिक करेंगे। ये देखिए यहाँ पर मेरा एक नया ब्रश बन गया और जिसके अंदर ये शेप ऐड हो गया। अब हम चाहते हैं कि इसको यूज़ कर लें कहीं पर, तो हम इसको यूज़ करना चाहते हैं अपने मॉडल के अंदर। तो हमारा मॉडल है ये वाला, इस मॉडल को हमें यूज़ करना है, तो चलते हैं यहाँ पर, क्योंकि ये ब्रश हमारा ऑलरेडी लोडेड है। तो अगर इसको कहीं पर यूज़ करना है लेट्स की इसके ऊपर, तो हम इसको ऐसा चला सकते हैं। देखिए हमारे पास मॉडल ये आ रहा है। उसके बाद हम उसको रोटेट वगैरह करके जैसा भी हमें सेट करना है, जैसे रोटेशन थोड़ी सी लेनी है, रोटेशन ले सकते हैं और इसको फिट कर सकते हैं। स्केल करना है स्केल कर सकते हैं, जैसा भी आपको ठीक लगे। ये देखिए, तो ये हमने अपना मॉडल बना के यहाँ पर इंसर्ट करा दिया। अब आपको लगता है कि इसमें कोई दूसरा शेप भी इंसर्ट होना चाहिए, तो दूसरा शेप जो भी आपको लेना है वो होना तो चाहिए कम से कम। तो हम यहाँ से एक मॉडल को और अपेंड कराते हैं। लेट्स की यहाँ से ये मॉडल हमने अपेंड कराया, डब्लू प्रेस किया, ये मॉडल है कहाँ पर, यहाँ पर। इस मॉडल को यहाँ पर ले लेके आते हैं इस जगह पर। बाकी सारे ऑब्जेक्ट आपको हाइड करने पड़ेंगे, केवल वही मॉडल आपको ऑन रखना है जिसको आपको इंसर्ट कराना है। तो लेट्स की इसमें थोड़ा सा चेंज वगैरह जो भी आपको करना है आप कर दीजिए। हम इसको थोड़ा सा फ्लैट कर रहे हैं यहाँ से इस टाइप से। तो ये लेट्स की हमारा एक मॉडल बन गया ब्रश का। अब इसको हमें ऐड कराना है, इसी में ऐड कराना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, बी फॉर ब्रश, नीचे ऑप्शन आते हैं एक बार फिर से ये देखिए क्रिएट इंसर्ट मेश। जैसे ही पूछेंगे तो जैसे ये विंडो आएगी, ये पूछ रहा है आपसे आपको नया ब्रश बनाना है या फिर अपेंड करना है। अगर आप अपेंड करते हो तो जो एग्जिस्टिंग ब्रश आपका इसी में ऐड हो जाएगा। अगर आपने न्यू कर दिया तो जैसे ये नया बना था वैसे ही एक नया ब्रश बन जाएगा। हमें अपेंड करना है इस बारी। तो यहाँ पर ये कुछ पूछ रहा है प्रेसिंग है, आपको बस सिंपली ओके कर देना है। तो देखिए जो भी करंट ब्रश था ये उसी में ऐड हो गया। अब इसमें आपके दो स्ट्रोक आ गए, एक ये एक ये, आप दोनों यूज़ कर सकते हैं। तो चलते हैं यूज़ करते हैं हमारा जो मॉडल है उसमें इसको ऑफ कर लेते हैं, एफ प्रेस करते हैं यहाँ पर। तो ये एक्टिव है, देखो वाइट कलर से दिख रहा है। अगर आपको ये यूज़ करना है आपको सेलेक्ट करना है जस्ट, और जहाँ पर भी यूज़ करना है आपको वहाँ चलाना पड़ेगा। ये देखिए जी, साइड से आप इसको रोटेट कर सकते हैं, थोड़ा सा नीचे, साइज थोड़ा सा छोटा, जैसा भी आपको सेट करना है। ये देखिए आपको दूसरा स्ट्रोक यूज़ करना है, आप देखिए दूसरा स्ट्रोक उसकी जगह पर आ गया, ठीक है। आपको ये स्ट्रोक यूज़ करना है, ये करना है, तो आप ऐसे करके कर सकते हो। आप दूसरा स्ट्रोक यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको स्ट्रोक यूज़ करना है।
तो आपने इस तरह से देखा कि हम अपना कैसे ब्रश बनाते हैं, इंसर्ट मेश कैसे। आप ब्रश की कैटेगरी में जाएंगे, बी फॉर ब्रश, और नीचे ही आपको क्रिएट इंसर्ट मेश का ऑप्शन आता है। बस इसके लिए आपको क्या करना होगा कि सारी लेयर हाइड करके वो ऑब्जेक्ट आपको पहले डिज़ाइन बना लेना है, उसके बाद क्रिएट इंसर्ट मेश पे क्लिक करना है। तो ऐसे करके आप यहाँ पर मल्टीपल टाइप के अपने स्ट्रोक ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना है आपको, कमेंट भी करना है। अगले वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ में। Thank you.